Brinjalo, जी हाँ दोस्तों, नाम से तो आप लोगों को पता चल रहा होगा कि ब्रिंजालो यानी कि बैगन के ऊपर बेसिकली ये प्रोडक्ट है। तो आजकल हम देख रहे हैं बहुत ही ज्यादा परेशान हो रहा है किसान भाई तना छेदक और फल छेदक के लिए बैगन के ऊपर, यानी कि फ्रूट बोरार और शूट बोरार के लिए बहुत सारे अलग अलग महंगा महंगा हार्ड हार्ड दवा यूज कर रहे हैं, लेकिन वो जो तना छेदक और फल छेदक है वो रिजल्ट नहीं मिल रहा है। और कभी कभी रिजल्ट तो मिल रहा है लेकिन दो तीन दिन के लिए मिल रहा है, फिर से दो तीन दिन बाद इल्लियों का अटैक हो रहा है। तो हमने सोचा एक ऐसा प्रोडक्ट ले आए ताकि बैगन के ऊपर स्पेशली ये काम करेगा। तो इसीलिए आज हम लेकर आए हैं ब्रिंजालो। जैसे कि नाम तो आप लोगों को देखने को मिल रहा है, Labra brinjalo नाम से आप लोगों को ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो ये जो प्रोडक्ट है आप लोगों को देखने को मिल रहा है ब्रिंजालो स्पेशल प्रोडक्ट है, यानी कि बैगन के ऊपर ही ये स्पेशलिस्ट है। तो चलिए जानते हैं क्या सच में ये बैगन के ऊपर स्पेशलिस्ट है, क्या अच्छा काम करता है या फिर नहीं करता है। लास्ट तक आप लोगों को video को देखने के बाद ही पता चलेगा, तो video को लास्ट तक देखिए। बट हाँ, उससे पहले अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आने तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसा ही video डालते रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं ब्रिंजालो एक्चुअली क्या होता है। ब्रिंजालो एक Aquarius Agro Chemical Company का ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, जो कि इसको ब्रिंजल यानी कि बैगन के ऊपर ही ज्यादातर रिकमेंड करते हैं। बाकी और भी फसल में यूज कर सकते हैं, लेकिन इसको ब्रिंजल के ऊपर अगर आप लोग तना छेदक और फल छेदक के लिए यूज करते हैं तो काफी शानदार रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये एक, एक बहुत ही अच्छा इंसेक्टिसाइड है। तो इसके अंदर आप लोगों को दोस्तों केमिकल कंपोजिशन की बात की जाए तो देख सकते हैं इसके अंदर कोई केमिकल कंपोजिशन यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि ये एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है जो कि इसके अंदर केमिकल आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए जानते हैं कि ब्रिंजालो के नाम पे अगर मार्केट में कोई दूसरा प्रोडक्ट है या फिर नहीं है। तो आप लोगों को बता देते हैं, अगर आप लोग ब्रिंजालो को लेना चाहते हैं तो दूसरे प्रोडक्ट आपको किसी भी कंपनियों का नहीं मिलेगा, सिर्फ ये Labra brinjalo नाम पे आप लोगों को Aquarius Agro Chemical Company का मिलेगा। तो आखिर बात करते हैं इसको हम क्या ब्रिंजल के ऊपर यानी कि बैगन के ऊपर ही स्प्रे कर सकते हैं या फिर किसी दूसरे फसल में भी स्प्रे कर सकते हैं। तो चाहे तो आप लोग किसी भी फसल पर स्प्रे कर सकते हैं, मिर्चा या फिर टमाटर या फिर कद्दू वर्गीय फसल में किसी भी फसल पर प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग इसको ब्रिंजल में यानी कि बैगन में यूज करते हैं फ्रूट और शूट बोरर के लिए तो काफी शानदार रिजल्ट मिलेगा, और इतना शानदार रिजल्ट मिलेगा कि आप लोग किसी दूसरे प्रोडक्ट को यूज करना भूल जाएंगे, क्योंकि इसका रिजल्ट ही इतना अच्छा है। तो बात कर लेते हैं क्या इसको हम लोग तना छेदक और फल छेदक के लिए यूज कर सकते हैं या फिर किसी दूसरे और भी जो इल्लिया होता है उसके ऊपर भी काम करेगा। तो दोस्तों इसको अगर आप लोग भिंडी में जो फल छेदक लगता है उसको भी कंट्रोल करता है, उसके अलावा जैसे कि और भी फसल में टमाटर वगैरह में जो फल छेदक लगता है उसको भी कंट्रोल करता है। ऐसा कोई बात नहीं कि इसका जो ब्रिंजालो स्पेशल लिखा गया है यानी कि ब्रिंजल के ऊपर ही काम करेगा, दूसरे फसल में भी काम करेगा, लेकिन ब्रिंजल में ये काफी तगड़ा काम करता है। तो चलिए जानते हैं कि इसको हम लोग कब, कैसे और किस तरीके से इसको यूज कर सकते हैं और कितनी मात्रा में हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को बता देते हैं कि अगर आप लोग इसको यूज कर रहे हैं तो शाम को समय यूज कर लीजिएगा, अगर आप लोग इसको दोपहर यानी कि धूप में यूज करेंगे तो उतना अच्छा रिजल्ट आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा। और इसके अंदर एक खास बात यह है कि अगर आप लोग इसको यूज करेंगे तो किसी दूसरे टॉनिक को इसके साथ मिलाने का कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि ज्यादातर बैगन के ऊपर जो इंसेक्टिसाइड होता है बहुत ही हार्ड होता है, जैसे कि सुमी प्रेम है, ये सब जो है वो हार्ड दवा है। तो उसको यूज करने से क्या होता है कि बैगन को पूरा पौधे को टाइट कर देता है, यानी कि पौधे को एकदम हार्ड कर देता है, जिस वजह से उसके साथ टॉनिक को मिलाना बहुत ही जरूरी रहता है। लेकिन इसके साथ अगर आप लोग टॉनिक को मिलाना चाहते हैं तो मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा कोई पार्टिकुलरली कि मिलाना ही चाहिए ऐसा कोई बात नहीं है। सिंगल भी आप लोग अगर यूज करेंगे तो कोई पौधे के ऊपर नुकसान देखने के लिए नहीं मिलेगा। और उसको अगर आप लोग यूज करेंगे यानी कि ब्रिंजलो को अगर आप लोग यूज करेंगे तो ब्रिंजलो को लेना है 15 एम एल 15 लीटर पानी में, यानी कि 1 लीटर पानी में 1 एम एल। उसके साथ साथ एसिटामिप्रिड को लेना है 15 ग्राम, यानी कि 1 लीटर पानी में 1 ग्राम। और उसके साथ साथ सुपर स्प्रेडर को ले लीजिएगा। चाहे तो आप लोग एसिटामिप्रिड को नहीं लेंगे तो कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड जो 50% एस पी आता है उसको भी आप लोग 15 ग्राम ले सकते हैं। और इस तरीके से इसका कॉम्बिनेशन बनाना है। फिर अच्छी तरीके से शाम को समय पूरे पौधे को एकदम अच्छी तरीके से भिगा देना है और आप लोगों को जो रिजल्ट मिलेगा कि लगभग आप लोगों को 12 से 13 दिन तक एक बार स्प्रे करने से रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और अगर आप लोग इसको बैगन के अलावा किसी दूसरे फसल में यूज करना चाहेंगे जैसे कि टमाटर या फिर भिंडी में, तो उसमें आप लोगों को 15 एम एल लेने का कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ 10 से 12 एम एल लेने से आप लोगों को बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। लेकिन बैगन के ऊपर जैसे आप लोग इसको छिड़काव करेंगे तो 15 एम एल लेना है, ये आप लोग जरूर से ध्यान रख लीजिएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोगों को ब्रिंजालो को यूज करना है। अब बात कर लेते हैं इसका प्राइस के ऊपर। तो देखिए दोस्तों, मार्केट में आप लोग जैसे बैगन के लिए कोई भी प्रोडक्ट को यूज करना चाहेंगे इल्लियों के लिए, तो आप लोगों को उतना सस्ता दवा नहीं मिलेगा। मिलेगा तो सस्ता, लेकिन वो काम नहीं करेगा। आप लोगों को 100 रुपया से ज्यादा ही टंकी पड़ता है तब जाके वो काम करता है। और उस हिसाब से इसका जो प्राइस है वो 50 एम एल का ये जो डिब्बा देखने को मिल रहा है, ये आपको मार्केट में 350 रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगा। लेकिन काफी किसान भाई पूछते रहते हैं कि ये जो प्रोडक्ट है ये कहाँ से मिलेगा, या फिर दूसरे जो प्रोडक्ट हमने जितना भी बताते हैं वो भी बोलते हैं कहाँ से मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। तो उसके लिए दोस्तों आप लोगों को बता देते हैं, यहाँ पर आप लोगों को 2 नंबर देखने को मिल रहा होगा। इस 2 नंबर पे आप लोग डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी है, व्हाट्सएप पर आप लोग इसको मैसेज भी कर सकते हैं, आप लोगों को डायरेक्ट वहां से भेज दिया जाएगा। तो इसके बारे में कोई टेंशन लेने का कोई जरूरत नहीं है। अगर आप लोगों को ये प्रोडक्ट चाहिए तो इस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर लीजिएगा। बाकी अगर आप लोगों का फिर भी मन में कुछ सवाल है ब्रिंजालो के ऊपर तो नीचे आप लोग कमेंट कर सकते हैं। बाकी इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं।